Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में रहना ही चाहिए। तो गाइस दो हज़ार रुपये के आपको बिल्कुल सोलह शेयर इसके मिल जाएंगे और बिल्कुल एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप इसे खरीदते हो तो तगड़े रिटर्न आप इसमें कमा सकते हो। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर लगभग 50% की होल्डिंग सरकार की है और देखा जाए तो हर साल ये डिविडेंड भी देता है और Beginners के लिए बेहतरीन स्टॉक है गाइस। गलती से भी इस स्टॉक को आपको छोड़ना नहीं है। तो गाइस कौन सा स्टॉक है, क्या नाम है स्टॉक का, तो काफ़ी कुछ बातें इस वीडियो में होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि अगर आपने इस वीडियो को स्किप कर दिया तो गाइस आपको काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। तो गाइस एंड तक देखो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दो यार, और लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी मेरे telegram चैनल की। अगर आप इंट्राडे करते हो तो लिंक में डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक पे क्लिक करो और ज्वाइन हो जाओ। सो गाइस बढ़ते हैं आगे और देखते हैं इस, इस स्टॉक के शेयर होल्डिंग के बारे में। तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में जो शेयर होल्डिंग यहाँ पर आपको दिख जाएगी, अब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की होल्डिंग है लगभग यहाँ पर 51.50% की होल्डिंग यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट की है, लगभग 50 के ऊपर ही है। और बिल्कुल ए होल्डिंग ही इसको एक दमदार स्टॉक बना देती है, क्योंकि गवर्नमेंट का काफ़ी बड़ा हाथ है इसके पीछे। और गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए life insurance corporation of India यानी एल आई सी की होल्डिंग कितनी है, 7.96% की। तो यहाँ पर एल आई सी की भी होल्डिंग है और यहाँ पर S B I equity hybrid fund की होल्डिंग भी यहाँ पर दिख रही है और एल आई सी अपनी होल्डिंग बढ़ाता रहता है गाइस। स्टॉक में अगर देखा जाए तो यहाँ पर डी आई एस में आ जाता है एल आई सी, और देखा जाए तो यहाँ पर, अ, यहाँ पर जे होल्डिंग दिसंबर में तेरह पॉइंट पैंसठ परसेंट थी, मार्च में ट्वें-, यहाँ पर अगर देखा जाए तो तेरह परसेंट थी, अ, जून में बारह पॉइंट अड़तालीस परसेंट थी, फिर सितंबर में होल्डिंग हटा ली गई और देखा जाए तो होल्डिंग फिर से यहाँ पर बढ़ा दी गई है दिसंबर में, दिसंबर मंथ में इसकी होल्डिंग बढ़ा दी गई है। तो बिल्कुल गाइस स्टॉक में कुछ ना कुछ तो चल ही रहा है। और गाइस स्टॉक पे चलते हैं, अब स्टॉक के बारे में बात करते हैं, क्या नाम है स्टॉक का। तो गाइस स्टॉक के बारे में बताओ तो चैनल को, वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक का नाम है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन एलटीडी। यहाँ पर आईओसी के नाम से भी आप इसे जानते हो। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में एक सौ तेईस रुपये तीस पैसे पर स्टॉक ने दी थी कल क्लोजिंग, 2.15 रुपीज़ तक ये स्टॉक बढ़ गया है, मतलब तेज़ी का माहौल इस पर बन रहा है। 1.77% के हिसाब से बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक में दम है। और गाइस वही अगर देखा जाए तो स्टॉक पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर आप देख सकते हो कितना बड़ा मूव यहाँ पर हमें देखने को मिला है, काफ़ी अच्छा हाई लगा दिया। तो गाइस यहाँ पर मार्केट कैप और डिविडेंड देखने के बाद हम बात करने वाले इसके चार्ट की, तो उसको बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करना है। और गाइस वही अगर देखो तो यहाँ पर एक महीने में स्टॉक ने सेवन पॉइंट सिक्सटी रुपीज़ तक का रिटर्न दिया है और छः महीने में सत्रह रुपये तक का, और बिल्कुल वन फोर्टी तक स्टॉक जाने की कोशिश करेगा ही करेगा, क्योंकि वहाँ से बिल्कुल इसे एक तगड़ा यहाँ पर रिजेक्शन आया था और उसी को एक लेवल को ब्रेक करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। सो, यहाँ पर अगर देखो तो स्टॉक ओपन कहाँ हुआ था तो एक सौ इक्कीस रुपये पचास पैसे के प्राइस पे ये ओपन हुआ था। हाई लगाया था एक सौ चौबीस रुपये चालीस पैसे का और लो लगाया था एक सौ इक्कीस रुपये का। मार्केट कैप के हिसाब से बिल्कुल एक लार्ज कैप कैटेगरी का स्टॉक है, 1.16 लाख करोड़ का मार्केट कैप है और देखा जाए तो पी रेशियो इसका 4.43 का है। डिविडेंड के मामले में 7.70% तक का डिविडेंड स्टॉक दे देता है गाइस, हर साल डिविडेंड देता है, तो बिल्कुल ये स्टॉक दमदार है। और इसका जो हाई है 52 वीक्स का तो एक सौ इकतालीस रुपये पचास पैसे का है और लो है छियासी रुपये पचहत्तर पैसे का। सो गाइस चार्ट को आप देख लोगे तो चार्ट में भी आपको काफ़ी कुछ चीज़ें आपकी क्लियर होगी। तो चार्ट पे चलते हैं सीधा। तो गाइस यहाँ पर आ गए हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के चार्ट पे और चार्ट पे आपको काफ़ी कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएगी। तो गाइस अगर देखा जाए तो बेसिकली स्टॉक में आप एक राइजिंग वेज पैटर्न देख सकते हो और इस स्टॉक के बेसिस पे अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस है और एक सपोर्ट हमारे पास यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो इस पर्टिकुलर लेवल में हमें एक ही चीज़ समझ में आती है कि स्टॉक एक बिल्कुल रेजिस्टेंस सपोर्ट लेके बड़ा मूव लगा रहा था और फिर से यहाँ पर सपोर्ट लेके आप देख सकते हो क्या मूव यहाँ पर हमें क्या मोमेंटम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस यहाँ पर मिला जहाँ पर इसे पहले मिला था, फिर ये नीचे आया और यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो गाइस यहाँ पर 150 से भी ऊपर के टारगेट आप यहाँ पर इंडियन ऑयल में रख सकते हो, क्योंकि ये टारगेट बिल्कुल आने वाले टाइम में अचीव होने ही वाले हैं। तो बिल्कुल सही समय है गाइस बाय करने का और बिल्कुल आप बाय इसमें कर सकते हो। सो गाइस अब बढ़ते हैं आगे। तो स्टॉक का जो प्राइस परफॉर्मेंस है तो प्राइस परफॉर्मेंस में भी काफ़ी तगड़ा यहाँ पर हमें तगड़े प्राइस परफॉर्मेंस देखने को मिल रहे हैं, जो बिल्कुल अपसाइड डाउन्स का मोमेंटम यहाँ पर हमें बता रहे हैं। और वही अगर देखा जाए गाइस तो क्या प्राइस परफॉर्मेंस है यहाँ पर वन वीक का, तो 4.05% के आसपास का प्राइस परफॉर्मेंस वन वीक का देखने को आपको मिल जाएगा। और वन मंथ का देखा जाए 4.58% के आसपास यहाँ पर पॉजिटिव मिल जाएगा। और थ्री मंथ्स का देखें तो नेगेटिव है माइनस एट पॉइंट ट्वेंटी सिक्स परसेंट तक। और ईयर ऑन हाफ का अगर देखा जाए तो 10.58% ये पॉजिटिव है। और वन ईयर का देखा जाए तो 19.48% पॉजिटिव है। बट थ्री इयर्स का देखें तो फिर से ये माइनस में आ गया था, माइनस में कितना सिक्स पॉइंट एटी परसेंट। तो यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस में भी काफ़ी अपसाइड डाउन है। और गाइस यहाँ पर जब भी जब क्रैश होता है मार्केट तभी ये डाउन जाते हैं या फिर कुछ प्रॉब्लम्स आती है। और कोविड के कारण भी काफ़ी कुछ इसे झेलना पड़ा था। और देख लो गाइस यहाँ पर जो वॉल्यूम्स है वॉल्यूम्स काफ़ी तगड़े हैं और काफ़ी हाई है। और वही गाइस अगर बताऊँ मैं कल के दिन का जो ट्रेड वैल्यू है तो दो करोड़ का है और 53 के लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। एस्टरडे की बात करूँ तो 89 लाख का ट्रेड वैल्यू और 36 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिलेगा। और वन वीक के एवरेज में 93 लाख का ट्रेड वैल्यू और 38 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। और वही अगर बात करें वन मंथ के एवरेज की तो 91 लाख का ट्रेड वैल्यू और 37 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। सो गाइज ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज काफ़ी अच्छे और काफ़ी तगड़े यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखो तो रेवेन्यूज़ के मामले में स्टॉक अच्छा है। रेवेन्यू की अगर बात कर ले 2021 का तो तीन लाख तिरसठ हज़ार नौ सौ उनपचास करोड़ का रेवेन्यू इसने गेन किया था। हालांकि 2020-21 में ये कम है, बाकी सत्रह उन्नीस दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले। और 2020 का जो रेवेन्यू है वो है यहाँ पर चार लाख तिरासी हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ का। और 2019 का रेवेन्यू है पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार एक सौ सत्तावन करोड़ का। और 2018 का रेवेन्यू है चार लाख इक्कीस हज़ार चार सौ इक्यानवे करोड़ और 2017 का तीन लाख पचपन हज़ार तीन सौ उनासी करोड़ के आसपास का दिख जाएगा। सो बिल्कुल रेवेन्यूज़ अच्छे खासे बड़े हैं। और नेट प्रॉफिट की अगर बात कर ले तो कोविड के टाइम 2020 में काफ़ी यहाँ पर बुरी हालत इसकी हो गई थी, लगभग काफ़ी ज़्यादा गिर गया था, माइनस तीन हज़ार दो सौ बयालीस करोड़ के आसपास तक गिर गया था और तीन हज़ार दो सौ बयालीस करोड़ गए। और 2021 में फिर से प्रॉफिट में आ गया लगभग बीस हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़। वो गाइस यहाँ पर बिल्कुल रिकवरी की है इसने। और शेयर होल्डिंग पैटर्न में जैसे कि मैंने बताया गवर्नमेंट की होल्डिंग है काफ़ी तगड़ी 51.5% की। यहाँ पर एफ I S की होल्डिंग है seven point ninety four four percent की और डी I S की है ट्वेल्व पॉइंट सिक्सटी टू और यहाँ पर पब्लिक होल्डिंग भी दिख जाएंगे आपको twenty seven point ninety four percent. So guys आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.